अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टेली प्राइम के आज के अध्याय में हम बताएंगे स्टॉक क्वेरी क्या है और इसका उप्यों कैसे करते हैं स्टॉक क्वेरी स्टॉक की सबसे महतुपून समरी है जो आपके व्यावसाई कामों को सरल बनाती है साथ ही आपके काम को गती प्रदान करती है स्टॉक क्वेरी का शाब्दिक अर्थ है स्टॉक से संबंधित प्रश्न सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि Stock Query एक ऐसी रिपोर्ट है जिसमें हमें किसी स्टॉक से संबंधित सभी प्रश्णों के जवाब एक ही इस्थान पर मिल जाते हैं यदि हम इस रिपोर्ट को जादूई रिपोर्ट कहें तो भी कोई अतिश्योक्ति नहीं होगी इसके पहले हम आपको वीडियो नंबर 40 और 41 में Stock Item Report और Stock Group समरी देखना बता चुके हैं लेकिन ये दोनों Stock को देखने की Basic Reports हैं इनसे हमें किसी भी एक Stock Item की पूरी जानकारी नहीं मिलती जैसे कि Stock Item किस Group और Category का है उसकी Cost Price क्या है Standard Selling Price क्या है Last Purchase किस भाव की है Last Sell किस भाव से किया था अभी कौन से Go Down में कितना Stock है समान कैटेगरी या समान ग्रुप का कौन सा माल कितना Stock है इस माल की सबसे बड़े Supplier और Customer कौन कौन से है यानि Top Buyers और Sellers कौन है इत्यादी यदि आप किसी Stock आइटम की इन सभी जानकारियों को एक सा देखना चाहते हैं तो आपको Stock Query का उपयोग करना होगा यहां हमारा आपसे एक निवेदन है कि इसके उपयोग को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंतितक जरूर देखें तो चलिए Tally में काम शुरू करते हैं यहां हमने अपने एक Company ओपन कर ली है आपको याद दिला दें कि यह वो ही Company है जिसमें हमने Go Downs और Categories पर काम किया था आप चाहें तो अपनी किसे भी Company जिसमें आपने Stock आइटम्स पर काम किया हो उसे ओपन करके हमारे बताए अनुसार काम कर सकते है Tally Prime में Stock Query को देखने के तीन तरीके हैं जिने हम एक एक करके बताएंगे अब हम Gateway of Tally पर है Stock Query के लिए हमें Display More Reports पर जाना होगा उसके लिए D प्रेस करेंगे Statements of Inventory के लिए E प्रेस करेंगे अब Stock Query के लिए D प्रेस करेंगे ऐसा करते ही List of Stock Items आ रही है इसमें से हमें वो Stock Items सेलेक करना होगा जिसके हम रिपोर्ट देखना चाहते हैं हम Sony TV 20 Inches सेलेक कर रहे हैं देखें यहां हमारे सामने Sony TV 20 Inches की Stock Query रिपोर्ट ओपन हो गई है इसमें सबसे उपर हमें आइटम से समबंधित सभी महतपून जानकारी प्राप्त होती है जैसे Stock Items का नाम, उसका ग्रोप, उसकी केटेगरी उसका क्लोजिंग बैलेंस, क्लोजिंग वैल्यू, कॉस्ट प्राइस, स्टेंडर्ट सेलिंग प्राइस, इत्यादी यदि आपने अपनी कंपनी में GST एनेबल किया हुआ है तो आप इसी स्क्रीन पर इस आइटम पर GST के जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं उसके लिए हम F12 प्रेस करेंगे यहाँ Show, State, Info को Yes करके इस स्क्रीन को Accept कर लेते हैं देखिए यहाँ पर GST की डटेल तो आ रही है पर GST के rate में 0 आ रहा है वो असलिए क्योंकि हमने इस कंपनी में GST तो एनेबल किया हुआ है पर GST की कोई डीटेल नहीं दी है यदि आपने GST एनेबल करके उसकी कोई डीटेल्स दी होंगी तो वो भी यहाँ पर दिखाई पड़ेंगी हम वापस F12 प्रेस करके शो स्टेट इंफो को नो कर देते हैं इस रिपोर्ट में आप नीचे की और चार भाग देख रहे हैं इसमें पहला भाग है पर्चिस का दूसरा है सेल्स का तीसरा है गो डाउन का और चौथा है कैटेगरी का चलिए इन चारों को एक एक करके समझा देते हैं पहला भाग है पर्चिस का इसमें सबसे उपर लास्ट पर्चिस ओन के आगे इस आइटम की आखरी पर्चिस की डिटेल आ रही है और उसके नीचे एक लिस्ट दिखाई पड़ रही है जिसमें सबसे उपर आखरी पर्चिस है और उसके बाद एक एक करके उसके पहले वाली पर्चिस दिखाई पड़ रही है यानि ये जो लिस्ट है वो डिसेंडिंग ओर्डर में है यानि घटते क्रम में है इस लिस्ट से ये स्पष्ट हो रहा है कि ये आईटम हमने किस तारिक को किस पार्टी से कितना खरीदा और किस भाव में खरीदा यदि आप किसी पर्चिस का वाउचर देखना चाहते हैं तो उस पर जाकर इंटर प्रेस करके देख सकते हैं आई अब बात करते हैं सेल्स वाले भाग की पर्चिस की तरह ही इसमें सेल्स की डिटेल्स आ रही है यहाँ पर एक बात ध्यान दे पर्चिस और सेल्स में बाई डिफॉल्ट अधिकतम पांच-पांच ट्रांजिक्शन्स ही दिखाई पड़ते हैं आप चाहें तो अपनी जरूरत के हिसाब से इन्हें कम या ज्यादा कर सकते हैं उसके लिए F12 प्रेस करें अब यहाँ number of last transactions to show के आगे वो number टाइप करें जितने transactions आप देखना चाहते हैं हम 10 टाइप करके इस screen को accept कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही यहां कुछ transactions और बढ़ गए हैं पर यह 10 नहीं हैं क्योंकि अभी हमारी company में कुल इतने ही transactions हुए हैं अगर हमारी company में 10 से अधिक transactions होते तो यहां पर उसमें से आखरी के 10 दिखाई देते चले अब बात करते हैं तीसरे भाग की यदि आपने अपनी company में go down बनाए हुए हैं तो यहां उनकी detail दिखाई पड़ती है जैसे कि हमने अपनी company में go downs बनाए हुए हैं तो यहां दिखाई पड़ रहा है कि हमारे किस go down में sony tv 20 inches का कितना stock है अब हम बताते हैं चौथे भाग के बारे में इसमें हम जिस item की report देख रहे हैं यदि हमने उसे कोई category बना कर उसमें रखा है तो उस category में जितने भी stock items होंगे उनके नाम, available quantity, cost और sell price यहां पर दिखाई पड़ेगी अब हम आगे बढ़ते हैं हम जिस item की report देख रहे हैं उसे हमने जिस भी group में बनाया है यदि हम उस group में बने सभी stock items की report देखना चाहते हैं तो F12 प्रेस करेंगे अब show stock items of the same stock group को yes करेंगे और इस screen को accept कर लेंगे देखे ऐसा करते ही same category वाले item की जगह पर उस group के अंतरगत बने सभी stock items के नाम, available quantity, cost और sell price दिखाई पड़ रही है अब हम वापस पहले वाली स्थिती में चलते हैं उसके लिए फिर से F12 प्रेस करेंगे और show stock items of the same stock group को no कर देंगे और इस screen को accept कर लेंगे इसे report पर रहते हुए आप कुछ अन्य report भी प्राप्त कर सकते हैं उसके लिए change view पर mouse से click करें या फिर उसकी shortcut key control और H प्रेस करें देखे related reports के अंतरगत कुछ नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप जो भी report देखना चाहते हैं उस पर जाकर enterprise करें हम top buyers and sellers पर जाकर enterprise कर रहे हैं यहां आप देख सकते हैं ऐसा करते ही based on value यानि मूली के आधार पर इस item के लिए top buyers और sellers दोनों की purchase और sales की report आ रही है चलिए पहले बात करते हैं purchase की हमने जिससे सबसे ज्यादा रुपे का माल खरीदा है उसका नाम, quantity और value सबसे उपर आ रहे हैं और उसके बाद क्रमशह उससे कम amount की purchase जिस पार्टी से की है उसकी detail आ रही है इसी तरह sales में भी हमने सबसे ज्यादा amount का माल जिसे बेच रहे है उसकी detail सबसे उपर आ रही है और उसके बाद क्रमशह उससे कम amount वाले customers की detail आ रही है याने ये भी घटे क्रम में है इस report को यदि आप based on value की बजाए based on quantity यानी quantity के आधार पर देखना चाहते हैं तो F12 प्रेस करें quantity wise पर जाकर enter प्रेस करें देखिए ऐसा करते ही report based on quantity आ रहे है इसमें सबसे ज्यादा quantity वाली पार्टी की detail उपर आ रही है और उसके बाद उससे कम quantity वाली पार्टी की details आ रही है यदि आप वापस based on value वाली report चाहते हैं तो F12 प्रेस करके कर सकते हैं इस तरह की list का सबसे बड़ा फायदा हमें sales में मिलता है मान लीजिए हमने कोई item बड़ी मात्रा में खरीद लिया है और हम उसे बेचना चाहते हैं तो उसके लिए हम इस list में से बड़ी-बड़ी customers के नाम देखकर उनसे संपर्क कर सकते हैं और उन्हें अपना माल आसानी से बड़ी मात्रा में बेच सकते हैं अब यदि आप किसी दूसरे stock item की report देखना चाहते हैं तो इसी screen पर रहते हुए F4 प्रेस करें अब list of stock items में से दूसरे item को select कर लें ये देखिए select किये गए item की report आ रही है चलिए अब आपको इस report का सबसे महत्पून उप्योग बता देते हैं इसे हम एक उधारण से समझ लेते हैं हमारे एक पुराना ग्रहक बालाजी ट्रेडर्स आया और इसने हमसे कहा कि 20 इंचिस वाले सोनी टीवी के दोनक दे दीजी हमने bill बनाना शुरू किया हमने item का नाम select किया और उसने हमसे कुछ सवाल जवाब किये उसने पूछा सोनी टीवी 20 इंचिस का क्या rate है हमने कह वही है जो पिछली बार था उसने पूछा पिछली बार क्या rate था अब हमें या तो party का laser खुल कर देखना होगा या stock item की report खुल कर देखनी होगी तब जाकर हम उसको पिछली बार का rate पता सकेंगे पर यदि आप ये काम शिख्रता से करना चाहते हैं तो backspace की press करके stock item के नाम पर आ जाए और अब alter और s प्रेस करें देखे उस item की stock query report आ रही है इसमें sales वाले भाग में sales के आगे उसी party का नाम आ रहा है जिसका हम बिल बना रहे हैं साथ ही पहले हमने उसे कब, कितना और किस भाव में ये item बेचा है उसकी detail आ रही है हमने पिछला भाव देखकर उसे आसानी से बता दिया उसने फिर पूछा अभी आपके main location यानी warehouse 1 पर 20 inches वाले sony tv कितने हैं बताएं मैं सब ही ले लूँगा हमने अपना stock बता दिया उसने हमसे फिर एक प्रश्न किया आपके पास और कौन-कौन सी company के 20 inches वाले tv अविलेबल है हमने item of same category में देखकर अन्य company के नाम बता दिये उसने फिर एक प्रश्न किया sony के और कौन-कौन सी size के tv आपके पास है हमने F12 प्रेस किया और show stock items of the same stock group को yes करके अन्य size के sony tv की जानकारी दे दी इसे तरह customer किसी अन्य item के बारे में भी जानकारी मांगे तो आप F4 प्रेस करके यहीं से उसे दूसरे item की भी पूरी जानकारी दे सकते है यहां हमारा कहने का तात पर यह यह है कि बिल बनाते समय ही हम किसी भी stock item से संबंधित सभी जानकारी इस stock query report की साहता से प्राप्त कर सकते है चलिए अब stock query देखने का एक तरीका और बता देते हैं जब आप tally में कोई काम कर रहे होते हैं और उसे बंद किये बिना आपको stock query देखना हो तो आप go to पर माउस से क्लिक करें या alter और जी प्रेस करें देखिए common report के अंतरगर्द stock query option दिखाई पढ़ रहा है तो इस वीडियो में आज आपने stock query से संबंधित जानकारी प्राक्त की आज के लिए वस इतना ही धन्यवाद